हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel T S agri academy में। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे BSc AG fifth semester का, जो हमारा एक कोर्स है RAINFED AGRICULTURE AND WATERSHED MANAGEMENT, यानी कि जिसके अंतर्गत हम लोग वर्षा आधारित कृषि एवं वाटरशेड का प्रबंध करते हैं। तो दोस्तों उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो गाइस अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना, और दोस्तों अपने हर एक फ्रेंड के पास शेयर करना जो कि उसे भी इसका लाभ मिल सके। दोस्तों हमारी छोटी सी क्लास है, अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों हम लोग पहले सबसे पहले बात करेंगे कि DRYLAND AGRICULTURE यानी कि DRYLAND AGRICULTURE क्या होती है। तो दोस्तों जो DRYLAND AGRICULTURE होती है, DRYLAND AGRICULTURE का तात्पर्य यानी कि DRYLAND कृषि का तात्पर्य वर्षा प्रधान RAINFED दशाओं में फसल उगाना है, यानी कि RAINFED की जो दशाएँ हैं उनके अनुसार फसल को उगाना हम लोग DRYLAND AGRICULTURE कहते हैं। ठीक है, उसे हम लोग DRYLAND AGRICULTURE कहते हैं। यानी कि वर्षा के आधार पर इसे तीन वर्गों में बांटा गया है। पहला हमारा है शुष्क खेती यानी कि ड्राई फार्मिंग, नेक्स्ट है ड्राई लैंड खेती यानी ड्राई लैंड फार्मिंग, तथा नेक्स्ट में जो लास्ट में आता है वो है वर्षा प्रधान खेती यानी RAINFED फार्मिंग, जहाँ वर्षा अधिक होती है RAINFED फार्मिंग। तो दोस्तों ये इसे तीन भागों में डिवाइड किया गया, आगे चल के हम तीनों पे डिस्कस करेंगे। तो गाइस अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसके आगे हमें दिया गया है कि शुष्क खेती यानी ड्राई फार्मिंग। तो गाइस ये जो हमारा ड्राई फार्मिंग होती है किस तरीके से की जाती है, हाँ कहाँ की जाती है, उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लें थोड़ा। यानी पहले तो हम लोग ये जान लें कि सात जो ड्राई फार्मिंग है ये कब होती है यानी कहाँ होती है। जैसे कि जब हमारी 725 मिलीमीटर से वार्षिक वर्षा कम हो, यानी कि जो 725 मिलीमीटर से कम वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्रों को में फसलों का उत्पादन करना ड्राई फार्मिंग कहलाता है। यानी कि जहाँ पर जो वार्षिक वर्षा है दोस्तों वो 750 एम एम से कम हो तो वह जगह हमारी ड्राई फार्मिंग यानी शुष्क खेती कहलाती है। खेती के समय में दीर्घकालीन दीर्घकालीन सूखा पड़ना तथा फसल का मारा जाना साधारण सी बात है, क्योंकि दोस्तों जब पानी की मात्रा कम होगी तो हमारी फसल का मारा जाना तो साधारण सी ही बात है। यह क्षेत्र शुष्क क्षेत्र यानी एरिड रीजन से मिलता है, जुलता है और जल संरक्षण ऐसी खेती के लिए आवश्यक होता है। यानी दोस्तों जब इस जगह पर हम लोग ऐसी खेती करेंगे यानी कि ड्राई फार्मिंग, तो यहाँ पर हमें जल का संरक्षण करना बहुत ही ज़रूरी होता है, तभी ऐसी जगहों पर हम खेती कर सकते हैं, वरना हमारी फसल का नष्ट होना तो तय ही है, क्योंकि वहाँ पर वार्षिक वर्षा हमें 750 एम एम से भी कम मिलती है पूरे साल में। ठीक है गाइस, इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में, यानी जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, देखते हैं ड्राई फार्मिंग के बाद क्या है। दोस्तों ड्राई फार्मिंग के बाद जो हमारा है वो है ड्राई लैंड फार्मिंग, यानी कि ड्राई लैंड फार्मिंग। अब दोस्तों क्या होता है, तो ड्राई लैंड फार्मिंग क्या होता है दोस्तों, ड्राई लैंड फार्मिंग मतलब 725 मिलीमीटर से अधिक वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र। दोस्तों वहाँ पर 725 एम एम से कम वाले क्षेत्र थे। ड्राई फार्मिंग तथा ड्राई लैंड फार्मिंग में 750 एम एम से अधिक वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र में फसलोत्पादन जहाँ बाष्पन उत्सर्जन यानी इवेपोट्रांसपायरेशन जो है कुल अपशेषण से अधिक होता है, जो बाष्प उत्सर्जन कुल अपशेषण से अधिक होता है, ड्राई लैंड खेती या ड्राई लैंड फार्मिंग कहलाती है दोस्तों। जहाँ पर जो दोस्तों बाष्प उत्सर्जन जो है अपशेषण से अधिक होता है उसे हम लोग ड्राई फार्मिंग कहते हैं। जैसे कि वाराणसी के कुछ क्षेत्र, यानी कहाँ कहाँ होता है, वाराणसी के कुछ क्षेत्र, मिर्जापुर का क्षेत्र, ठीक है, इत्यादि में जो है वाराणसी क्षेत्र में एटी चौदह सौ पच्चीस एम एम यानी कि इवेपोट्रांसपायरेशन जो रेट हमारा है वो चौदह सौ एम एम है, जबकि कुल प्रेसिपिटेशन मात्र जो रिस्पायरेशन है दोस्तों वो ग्यारह सौ एम एम है। इवेपो बाष्पोत्सर्जन तो हमारा दोस्तों यहाँ पर होता है चौदह सौ एम एम, मगर जो है कि अपशेषण जो होता है महज ग्यारह सौ एम एम ही होता है और बाष्पोत्सर्जन हमारा चौदह सौ एम एम तक हो जाता है वार्षिक में। तो अर्थात यह जो प्रति वर्ष तीन सौ एम एम की कमी होती है इस क्षेत्र में सूखा तो पड़ता है, यानी सूखा तो पड़ता है लेकिन फसल मा, नहीं मारी जाती, यानी कि सूखा तो पड़ता है लेकिन फसल नहीं मारी जाती है। ऐसी खेती सेमी एरिड क्षेत्र के अंतर्गत आती है दोस्तों। ये भी हम जान लें कि ये, ये खेती किसके अंतर्गत आती है दोस्तों, वो आती है सेमी एरिड के अंतर्गत। यानी कि कंपटीशन लेवल में जो हमारा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ड्राई लैंड फार्मिंग किसके अंतर्गत आती है, तो हमारी सेमी एरिड रीजन के अंतर्गत आती है। तथा फसल खेती हेतु मादा एवं जल संरक्षण को अपनाना, सॉरी खेती हेतु मृदा एवं जल संरक्षण को अप, अपनाना चाहिए तथा काली मिट्टी में जल निकास भी जरूरी होता है। यानी कि जहाँ पर काली मिट्टी होती है वहाँ पर जो है हमारा जल निकास भी जरूरी होता है। तो गाइस हमारे हिसाब से आप सभी को समझ में आ हो, आ गया होगा कि जो ड्राईलैंड फार्मिंग होती है वो हमारी वहाँ पर जो वार्षिक वर्षा होती है 750 एम एम से अधिक होती है तथा वाष्प उत्सर्जन जो होता है वो कुल अपशेषण से अधिक होता है। ठीक है गाइस, इसके बाद चलेंगे हम लोग अपने नेक्स्ट पे। नेक्स्ट में हमें क्या दिया गया था, नेक्स्ट में हमारा है RAINFED फार्मिंग यानी कि वर्षा प्रधान खेती। तो गाइस ये वर्षा प्रधान खेती क्या होती है, वर्षा प्रधान खेती जो है वो सामान्यतः RAINFED का शाब्दिक अर्थ है वर्षा पर आधारित फसलों उत्पादन होता है, यानी कि वर्षा के पर आधारित रह करके फसल का उत्पादन करना उसे हम लोग RAINFED फार्मिंग कहते हैं। लेकिन सस्य वैज्ञानिकों के अनुसार इसे नए ढंग से वर्गीकृत किया गया है, यथा DRYLAND तथा RAINFED। RAINFED 1150 एम एम से अधिक वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्रों को फसल उत्पादन करना RAINFED फार्मिंग कहलाती है। यानी कि साइंस के हिसाब से जो है कि जहाँ पर वार्षिक वर्षा 1150 एम एम से अधिक होती है उस जगह को हम RAINFED फार्मिंग का नाम दिया गया है या दिया जाता है या कहते हैं या कह सकते हैं, ठीक है। जहाँ पर मतलब 1150 एम एम से अधिक वार्षिक वर्षा हो तो वहाँ पर RAINFED फार्मिंग होती है या करते हैं या कह सकते हैं, ठीक है। इतनी वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र आर्द्र क्षेत्र कहलाते हैं। जहाँ पर इतनी वर्षा होती है वह क्षेत्र आर्द्र क्षेत्र कहलाते हैं। इस क्षेत्र में फसल मरने की संभावना कम होती है, लेकिन जल निकास मुख्य समस्या होती है, यानी कि जब पानी ज़्यादा बढ़ जाएगा दोस्तों तो वहाँ पर जल निकास भी करना हमें बहुत ज़रूरी होता है। तो गाइस हमारे हिसाब से आप सभी को ये भी समझ में आ गया होगा अच्छे से, और अपने हर एक फ्रेंड के पास शेयर करना, जो, जो भी आपका क्लास फेलो क्लासमेट भाई सभी के पास शेयर करें। और दोस्तों गाइस ज़्यादा से ज़्यादा अपने इस परिवार फैमिली को बढ़ाएँ। इसके बाद में हम लोग देखते हैं कि कोई और टॉपिक लेके आएंगे जल्द ही। तो थैंक्स फॉर वाचिंग। इसके लिए गाइस प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा अपने इस परिवार को बढ़ाएं। Okay guys, thanks for watching, best of luck.